हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का फिर से ट्रेडिंग लर्निंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हो या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो आपको पता होगा कि ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न होता है और उसके बाद Candlestick Pattern होता है। बट दोस्तों, चार्ट पैटर्न को समझने से पहले आपको कैंडल स्टिक को समझना होगा। आप जानोगे कि कौन सा कैंडल कब बनता है और किस कैंडल के बनने के बाद मार्केट ऊपर जाता है या फिर नीचे आता है, तो ये जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। जब तक आप इसको नहीं जानोगे तब तक आप ऑप्शन ट्रेडिंग से एक भी रुपया नहीं बना पाओगे। तो इसलिए चार्ट पैटर्न को समझने से पहले हमें Candlestick Pattern को समझना होगा। तो दोस्तों, मैंने कल के वीडियो में जो बनाया था पार्ट 29 करके, तो उसमें मैंने all single candlestick pattern के बारे में वीडियो बनाया था। तो आज का ये जो वीडियो होने वाला है ये Double Candlestick Pattern के ऊपर होने वाला है। तो अगर अभी तक आप सिंगल Candlestick Pattern का वीडियो नहीं देखे हो तो चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, जाकर उस वीडियो को देख लीजिए। और दोस्तों, इस वीडियो को सबसे पहले देख लीजिए, उसके बाद उसको देखना, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Double Candlestick Pattern के बारे में बताने वाला हूं कि Double Candlestick Pattern जब बनता है तो मार्केट का डायरेक्शन किस में जाता है। क्योंकि दोस्तों कैंडल तो दो ही प्रकार के होते हैं, एक बेरिश कैंडल, एक बुलिश कैंडल। यानी कि Double Candlestick Pattern में जो जो कैंडल बनता है उन दोनों के बनने के बाद में मार्केट का रिवर्सल किस साइड में जाता है, वो चीज़ आज, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं और लाइव आपको कर करके दिखाऊंगा। और अगले वीडियो में, ठीक है, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रिपल Candlestick Pattern के बारे में। इसके बाद मैं आपको single single candlestick pattern को उठाऊंगा और एक एक करके लाइव में ट्रेडिंग करके उसको दिखाऊंगा, ताकि आप लोग को लाइव सीखने में और भी ज़्यादा मजा आए और भी अच्छे से समझ में आए। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं चलूँगा इमेज के ऊपर। इमेज के ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा कैंडल स्टिक है और ये कैंडल स्टिक कैसे काम करता है, इसका क्या काम क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको इमेज पर चलकर उसको समझाऊंगा और उसके बाद मैं चार्ट के ऊपर भी हो सकता है आपको समझाऊं, ठीक है। जो जरूरत पड़ेगा चार्ट के ऊपर समझाने का तो मैं चार्ट के ऊपर भी समझाऊंगा। तो चलिए इमेज के ऊपर चलते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ इमेज के ऊपर और यहाँ पर जो पहला कैंडल है इसका नाम है bullish engulfing candlestick pattern, ठीक है। ये जो कैंडल है कुछ इस प्रकार का होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ऐसा जब मार्केट में कैंडल बनता है तो इसे कहते हैं bullish engulfing candlestick pattern. दोस्तों इस कैंडल का क्या काम होता है ये मैं आपको बताता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी ऐसा कैंडल बने तो आपको कैसे पहचानना है कि ये बुलिश इनगल्फिंग कैंडल है। तो सबसे पहले देखिए, ये जो इसमें पहला कैंडल होता है वो रेड होता है और दूसरा कैंडल ग्रीन होता है।
और ये जो रेड कैंडल होता है इसका जो बॉडी होता है और शैडो होता है पूरा पूरा ये ग्रीन कैंडल के अंदर से ढक जाता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर इसका जो शैडो है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा का पूरा इस ग्रीन कैंडल के अंदर में ढक जाता है, यानी कि मार्केट इस डायरेक्शन में चलता है और इस डायरेक्शन में जाने लगता है, ठीक है। तो दोस्तों इस कैंडल का क्या काम होता है, ये कैंडल कब बनना चाहिए? ये कैंडल डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है और डाउन ट्रेंड के दौरान, जैसे डाउन ट्रेंड कब रहता है, जब रेड रेड कैंडल बनता है तब डाउन ट्रेंड रहता है। और डाउन ट्रेंड के दौरान जब यहाँ पर ऐसा ग्रीन कैंडल और रेड कैंडल बन जाए तो इस कैंडल को बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बनते कहते हैं। और ये कैंडल क्या करता है, ये कैंडल रिवर्सल करने का काम करता है, ठीक है। यानी कि जब भी मार्केट में ऐसा कैंडल बनेगा तो ये कैंडल क्या काम करता है, मार्केट को ऊपर की तरफ रिवर्स कर देता है। यानी कि मार्केट नीचे डाउन ट्रेंड में था, अभी मार्केट में मंदी थी और जैसे ही ये कैंडल बना यहाँ से मार्केट यहाँ से ऊपर जाने लगता है। तो ध्यान में रखिएगा, मार्केट में जब भी ऐसा कैंडल बने तो आप समझ लेना कि मार्केट अब यहाँ से बुलिश हो सकता है। तो इसलिए मार्केट यहाँ से बुलिश हो सकता है, इसीलिए इस कैंडल का नाम है bullish engulfing candlestick pattern. तो दोस्तों दूसरा जो कैंडल है इसका नाम है bearish engulfing candlestick pattern. यानी कि ये मार्केट को क्या करेगा, गिराने का काम करेगा। इसके नाम से ही पता चलता है कि बेयरिश इनगल्फिंग है, ठीक है। दोस्तों अब बेयरिश इनगल्फिंग कैसा होता है देखने में, तो कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है bearish engulfing candlestick pattern. और बेयरिश Candlestick Pattern को हम मार्केट में लाइव चार्ट में कैसे पहचानेंगे, तो इसमें जो पहला कैंडल होता है वो ग्रीन होता है और दूसरा कैंडल रेड होता है। और ये जो ग्रीन कैंडल है ये रेड कैंडल से पूरी तरह से ढक जाता है, यानी कि इसका जो शैडो होता है और बॉडी ये पूरी तरह से इस रेड कैंडल से ढक जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका शैडो जो है और ये नीचे वाला शैडो, तो इससे पूरी तरह से ढक गया है, ठीक है। तो ऐसे जब ढक जाए तो मार्केट में जब ऐसा कैंडल आपको देखने को मिले तो आपको पता लग जाएगा कि ये bearish engulfing candlestick pattern है, ठीक है। दोस्तों अब bearish engulfing candlestick pattern किस दौरान बनना चाहिए तो इसको समझ लीजिए। जब मार्केट में अप ट्रेंड होता है, ठीक है, जब मार्केट में अप ट्रेंड होता है और जब ऐसा कैंडल बन जाए, ठीक है, जब बेयरिश इनगल्फिंग कैंडल बन जाए तो बेयरिश इनगल्फिंग कैंडल बनने के बाद मार्केट वहां से नीचे की ट्रेंड पकड़ लेता है, ठीक है। यानी कि मार्केट में पहले बुलिश था और उसके बाद में ये कैंडल जैसे बना यहाँ से डाउन ट्रेंड में मार्केट आ गया, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ये मार्केट को नीचे गिराने का काम कर रहा है, ठीक है।
तो इसलिए बेरिश इनगल्फिंग कैंडल इसको बोलते हैं। दोस्तों अब तीसरा जो Candlestick Pattern है इसका नाम है बुलिश हरामी Candlestick Pattern. दोस्तों बुलिश हरामी Candlestick Pattern में पहला कैंडल रेड होता है और दूसरा कैंडल ग्रीन होता है, लेकिन इसमें जो रेड कैंडल होता है वो ग्रीन वाले से बड़ा होता है। देख सकते हो इसमें ग्रीन वाला छोटा है और रेड वाला काफ़ी ज़्यादा इससे बड़ा है। तो हम लोग कैसे पहचानेंगे मार्केट में कि ये अब ये बुलिश हरामी Candlestick Pattern बना है? तो इसमें जो रेड कैंडल पहले बनता है, ठीक है, जो पहले रेड कैंडल बनता है और इसके बाद में जो ग्रीन कैंडल बाद में बनता है, तो ये ग्रीन कैंडल का बॉडी जो होता है इस रेड कैंडल से छोटा होता है, यानी कि ये रेड कैंडल ग्रीन कैंडल से काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है और ग्रीन कैंडल को पूरी तरह से ढक लिया होता है। और मार्केट में ये कैसे बनता है? मार्केट में पहले ऐसे डाउन ट्रेंड आता है, ठीक है, मार्केट में डाउन ट्रेंड आता है, डाउन ट्रेंड में जब चल रहा होता है तब ऐसा कैंडल बनता है। उसके बाद बुलिश हरामी कैंडल बनने के बाद में मार्केट यहाँ से धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ जाने लगता है, यानी कि बुलिशनेस हो जाता है। तो ये क्या कर रहा है, मार्केट को क्या करने का काम कर रहा है, यहाँ से बुलिश करने का काम कर रहा है, ठीक है, यानी कि ये बुलिश रिवर्सल कैंडल है, ठीक है, तो इसलिए इस कैंडल को बुलिश हरामी Candlestick Pattern बनते हैं। दोस्तों अब जो चौथा Candlestick Pattern है इसका नाम है बेरिश हरामी Candlestick Pattern, ठीक है। इस Candlestick Pattern में पहला जो कैंडल होता है वो ग्रीन होता है और दूसरा कैंडल जो होता है वो रेड होता है। तो इस कैंडल को हम लोग कैसे पहचानेंगे लाइव मार्केट में कि ये बेरिश हरामी Candlestick Pattern है? तो दोस्तों इसमें जो ग्रीन कैंडल होता है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है और रेड कैंडल काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, लेकिन ये जो रेड कैंडल है ये ग्रीन कैंडल से पूरी तरह से ढक जाता है, यानी कि यहाँ पर जो पहले रेड ग्रीन कैंडल बना रहेगा, ये जो ग्रीन कैंडल बना है इसके बीच से, यानी कि 50% यहाँ से बीच से ये पूरी तरह से ढका रहता है रेड कैंडल, यानी कि छोटा बनता है, ठीक है। और ये मार्केट में कब बनता है, तब मार्केट हमें पता चलता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। तो जब मार्केट अप ट्रेंड में हो, ठीक है, जब मार्केट अप ट्रेंड में हो, यानी कि यहाँ पर अप ट्रेंड में है तभी तो ग्रीन बन रहा है, तो यहाँ पर जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है इसके बाद जब ऐसा कैंडल बनता है, बेरिश हरामी Candlestick Pattern बनता है, तो मार्केट यहाँ से धीरे धीरे करके मार्केट नीचे की तरफ गिर जाता है, यानी कि ये मार्केट को बेरिश करने का काम कर रहा है, इसलिए इस कैंडल स्टिक का नाम है बेरिश हरामी Candlestick Pattern, ठीक है। जब भी मार्केट में अप ट्रेंड होता है, ठीक है, जब भी मार्केट में अप ट्रेंड होता है और ऐसा कैंडल, ऐसा फॉर्मेशन बन जाए तो मार्केट यहाँ से तेजी के साथ में नीचे गिरने लगता है। तो आपको पता लगा लेना है मार्केट में कि ये कौन सा कैंडल बना है, बेयरिश हरामी Candlestick Pattern बना है। अब दोस्तों इसको अगर से आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं अगले वीडियो में लाइव चार्ट पर चलकर दिखाने वाला हूं, ठीक है। जब लाइव चार्ट पर चलकर इसको आपको समझाऊंगा, अच्छे से दिखाऊंगा, तब आप लोग को समझ में आएगा। लेकिन सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को देखिए, पूरा समझिए कि कौन सा कैंडल कैसा होता है और इसका फॉर्मेशन कैसा होता है। तो ठीक है, इतना समझ गए कि जब मार्केट में बुलिशनेस होगा और ऐसा जब फॉर्मेशन बनेगा तो मार्केट क्या होगा, नीचे की तरफ में गिरने लगेगा। तो इस तरह के Candlestick Pattern को हम लोग क्या बोलते हैं, बेयरिश हरामी Candlestick Pattern, ठीक है। दोस्तों पांचवा जो Candlestick Pattern है इसका नाम है piercing candlestick pattern. Piercing candlestick pattern कुछ इस प्रकार का होता है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पियर्सिंग Candlestick Pattern में पहला कैंडल रेड और दूसरा कैंडल ग्रीन होता है, लेकिन ये एक पेयर में होता है, ठीक है। ऐसे पेयर बना बनाकर चलता है, ट्रेंड लाइन में ये चलता है, ठीक है। जब ट्रेंड लाइन में पहला कैंडल इतना बड़ा बने और दूसरा कैंडल भी इसी इतना ही बड़ा बने, लेकिन ये नीचे से बने, ठीक है, ये नीचे से बने और बेरम बेर ऐसे करके नीचे आता रहे, ठीक है, ऐसे नीचे आ रहा, आता रहे एक ट्रेंड लाइन बनाकर, तो इसको कहते हैं पियर्सिंग Candlestick Pattern. अब पियर्सिंग Candlestick Pattern को हम लोग कैसे पहचानेंगे, यानी कि इस कैंडल का जो क्लोज रहता है, ठीक है, इस कैंडल रेड कैंडल का जो क्लोज रहता है ये ग्रीन कैंडल के, अ, शैडो से ऊपर रहता है और इसका जो नीचे वाला शैडो रहता है ग्रीन कैंडल से ऊपर रहता है, यानी कि यहाँ पर ग्रीन कैंडल ऊपर है, ठीक है। यानी कि ये दोनों सेम एक साइज का होता है, बट ये साइज में ट्रेंड लाइन बनाकर चलता है, ठीक है, ऐसे ट्रेंड लाइन बनाकर चलता है। तो जब भी मार्केट में आपको ऐसा कैंडल देखने को मिले तो आपको तुरंत पकड़ लेना है कि ये पियर्सिंग Candlestick Pattern है, ठीक है। अब piercing candlestick pattern market में कब बनना चाहिए और इसका क्या काम होता है, तो पियर्सिंग कैंडलस्टिक कब बनता है मार्केट में, जब मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा हो, यानी कि डाउन ट्रेंड चल रहा होगा तभी तो ये, अ, ऐसे ट्रेंड लाइन बनाकर चलेगा, ठीक है। तो मार्केट में जब डाउन ट्रेंड ब-, चल रहा हो तब ऐसा कैंडल बनता है, और ऐसा कैंडल बनने के बाद जब ऐसा बन जाए, ठीक है, जब पियर्सिंग Candlestick Pattern आपको दिख जाए मार्केट में, तो जान लेना है कि यहाँ से मार्केट अब ऊपर की तरफ में जा सकता है, ठीक है। जब भी एक डाउन ट्रेंड में मार्केट चल रहा हो, एक ट्रेंड लाइन बनाकर चल रहा हो और मार्केट यहाँ पर ऐसा आपको दिखाई दे कि ऐसा कैंडल बना है, पियर्सिंग Candlestick Pattern बना है, तो आपको जान लेना है कि मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में था, अब यहाँ से मार्केट जो है वो अप ट्रेंड में जाने लगता है, ठीक है। यानी कि ये कौन सा कार्य कर रहा है, ये मार्केट को बुलिशनेस करने का यहाँ पर काम करता है, ठीक है। इसलिए इस कैंडल को bullish reversal candlestick pattern माना जाता है। और इस पूरे कैंडल को क्या बोलते हैं हम लोग, पियर्सिंग कैंडल स्टिक पैटर्न बोलते हैं। दोस्तों अब जो छठवां कैंडल स्टिक पैटर्न है इसका नाम है dark cloud cover candlestick pattern, ठीक है। तो dark cloud cover candlestick pattern कुछ इस प्रकार का होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों हम लोग कैसे पता लगाएंगे कि ये dark cloud cover in candlestick pattern है? तो यहाँ पर जो पहला कैंडल होता है वो ग्रीन होता है और दूसरा कैंडल रेड होता है, ठीक है। ये पहले जो मैंने कैंडल बताया बिल्कुल उसके अपोजिट होता है। यहाँ पर पहला कैंडल ग्रीन बनेगा, दूसरा कैंडल रेड बनेगा और ये दोनों कैंडल साइज में एक समान होते हैं, ठीक है। ये जो कैंडल है दोनों साइज में एक समान होता है, यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों साइज में एक समान है। और ये कैंडल स्टिक कब बनता है, जब मार्केट में बुलिशनेस होता है, ठीक है। एक ट्रेंड लाइन में ये भी चलता है, ठीक है। ये जो कैंडल है ये एक ट्रेंड लाइन में चलता है, ये कुछ इस प्रकार से मार्केट में चलता रहता है और इस साइड में जाता है तो भी नो मार्केट बुलिश होता है, तो ये बुलिश का काम करता है। लेकिन जब मार्केट में इस प्रकार का कैंडल बन जाता है तो ये मार्केट को डाउन ट्रेंड में ढकेल देता है, ठीक है। ये कैंडल कब बनना चाहिए, जब मार्केट बुलिशनेस हो और इस तरह का फॉर्मेशन आप लोग को दिख जाए तो आपको ये समझ लेना है कि मार्केट अब यहाँ से डाउन ट्रेंड पकड़ सकता है, ठीक है। यानी कि ये कौन सा रिवर्सल कर रहा है, डाउन ट्रेंड में ये बेयरिश रिवर्सल कर रहा है, ठीक है। तो आपको क्या पता लगाना है, जब भी मार्केट में इस तरह का कैंडल आपको दिख जाए तो आपको जान लेना है कि ये dark cloud cover candlestick pattern है और ये मार्केट को अब नीचे गिराने का काम करेगा। तो आपको वहां से सावधान हो जाना है, यानी कि वहां से आप बाई और सेल कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो चलिए हम अगले कैंडल स्टिक पैटर्न की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब जो सातवां कैंडल स्टिक पैटर्न है इसका नाम है bullish Tasuki line candlestick pattern. Bullish Tasuki line candlestick pattern कुछ इस प्रकार का होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम कैसे पहचानेंगे कि ये bullish Tasuki line candlestick pattern है? तो इसमें जो पहला कैंडल होता है वो रेड होता है और दूसरा कैंडल जो है वो ग्रीन होता है। और ये कब बनता है, जब मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा हो, ठीक है। जब मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा हो और इस तरह का आपको फॉर्मेशन दिख जाए तो आपको ये जान लेना है कि ये जो कैंडल है ये अब मार्केट को ऊपर उठाने का कार्य कर सकता है। दोस्तों अब हम कैसे पहचानेंगे कि ये bullish Tasuki line candlestick pattern है, इसको ध्यान से समझिए। तो दोस्तों इसमें जो ये रेड कैंडल है, इस रेड कैंडल का जो ओपनिंग है इस ग्रीन कैंडल के क्लोजिंग से नीचे होता है, ठीक है। ये जो रेड कैंडल का बॉडी दिख रहा है, इसका ओपनिंग जो दिख रहा है, ये जो ग्रीन कैंडल है, ठीक है, इस ग्रीन कैंडल के बॉडी से नीचे होता है।
और इस जो ग्रीन कैंडल है, जो ये ग्रीन कैंडल है, ये रेड कैंडल के बॉडी से ऊपर में होता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो इसका ये क्लोजिंग है और ये ग्रीन कैंडल का ओपनिंग है, ठीक है। तो हम लोग कैसे पहचानेंगे, और साइज में ये दोनों कैंडल जो होता है वो पहली बात सेम होता है, ठीक है। तो ये जो रेड कैंडल है इसका ओपनिंग, ठीक है, ये रेड कैंडल का ओपनिंग जो है ये ग्रीन कैंडल के क्लोजिंग से नीचे होता है, यानी कि यहाँ पर देख सकते हो ये इससे नीचे ही है, ठीक है। और ये जो रेड कैंडल है इसके ऊपर में ये ग्रीन कैंडल वाला होना चाहिए। इसका जो बॉडी है इसके ऊपर में इसका शैडो होता है और लगभग थर्टी परसेंट के ऊपर इसका बॉडी होता है ये ग्रीन कैंडल का। तो जब भी इस तरह का फॉर्मेशन आप लोग को मार्केट में दिखे तो आपको पता लगा लेना है कि ये bullish Tatsuki line candlestick pattern है। और ये पैटर्न कब बनता है? जब मार्केट में डाउन ट्रेंड हो, ठीक है, जब मार्केट में डाउन ट्रेंड हो और आपको इस तरह का फॉर्मेशन दिख जाए तो आपको पता लगा लेना है कि अब यहाँ से मार्केट जो है वो बुलिश हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से पता लगाया जाता है कि ये bullish Tatsuki line candlestick pattern है, ठीक है। दोस्तों अब जो आठवां Candlestick Pattern है इसका नाम है bearish Tatsuki line candlestick pattern. जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है बेयरिश तासुकी लाइन, यानी कि ये मार्केट को क्या करेगा, यहाँ से गिराने का काम करेगा, ठीक है। दोस्तों ये कब बनता है? जब मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा होता है, ठीक है, जब मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा होता है और इसके बाद ऐसा फॉर्मेशन आपको दिखाई दे, ऐसा Candlestick Pattern बना आपको दिखाई दे, तो आपको ये जान लेना है कि अब यहाँ से मार्केट जो है वो नीचे गिर सकता है। लेकिन हम लोग कैसे पता लगाएंगे इसको कि ये bearish Tatsuki line candlestick pattern है? तो यहाँ पर जो इस ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग होता है, ठीक है, इस ग्रीन कैंडल का जो क्लोजिंग होता है इस रेड कैंडल के ओपनिंग से ऊपर होता है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर ओपनिंग है, ये जो ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग है इस रेड कैंडल के शैडो और ओपनिंग से ऊपर होता है। और इसमें जो पहला कैंडल होता है वो ग्रीन होता है और दूसरा कैंडल रेड होता है, ठीक है। एक बार फिर से इसको समझो कैसे पहचानोगे, तो इसमें जो ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग होता है इसमें रेड कैंडल के शैडो और इसके बॉडी के ऊपर में होता है, ठीक है। यहाँ पर ये रेड कैंडल का ओपनिंग है और ये वाला जो है ये ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग है, ठीक है। तो इसमें ग्रीन कैंडल का जो क्लोजिंग है वो रेड कैंडल के शैडो और बॉडी से ऊपर होता है और इसमें ग्रीन कैंडल का जो नीचे वाला शैडो है, नीचे वाला बॉडी है, ये रेड कैंडल के ऊपर में होता है और इसमें रेड कैंडल का जो बॉडी और शैडो है वो ग्रीन कैंडल के नीचे में होता है। यानी कि ये भी एक ट्रेंड लाइन बनाएगा अब यहाँ से, ठीक है, एक ट्रेंड लाइन बनाकर चलेगा मार्केट, यहाँ से अब गिरते गिरते जाएगा, ठीक है। पहले तो मार्केट में क्या था, बुलिशनेस था, ठीक है, मार्केट में पहले बुलिशनेस था, जब इस प्रकार का कैंडल बनेगा तो मार्केट यहाँ से क्या हो जाएगा, आप यहाँ से डाउन ट्रेंड पकड़ लेगा, ठीक है। तो जब भी मार्केट में इस तरह का फॉर्मेशन बने तो आपको समझ जाना है कि अब मार्केट में बेयरिश तासुकी लाइन कैंडल स्टिक बन चुका है और यहाँ से मार्केट अब क्या करेगा, मार्केट नीचे गिरने का काम करेगा, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोग को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग बिना झिझके यार कमेंट कर दिया करो, ठीक है। आप लोग बिना डरे कमेंट कर दिया करो, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूं। अगर मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई नहीं दूं तो आप लोग कमेंट करके बताना कि पंकज भाई यार मेरे कमेंट का रिप्लाई नहीं देते हो। हाँ, एक आध दिन लेट हो जाएगा बट आपको मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूं, ठीक है। तो दोस्तों आपको जब भी ऐसा फॉर्मेशन बने तो आपको जान जाना है, समझ जाना है कि ये बेयरिश तासुकी लाइन कैंडलस्टिक पैटर्न है, ठीक है। दोस्तों अब जो अगला कैंडल स्टिक पैटर्न है इसका नाम है bullish meeting line candlestick pattern, यानी कि इसके नाम से ही पता चल रहा है बुलिश मीटिंग, यानी कि ये मार्केट को बुलिश करने का काम करेगा, ठीक है। तो ये कब बनना चाहिए, ये मार्केट में किस ट्रेंड के दौरान बनना चाहिए, तो यहाँ से जब मार्केट डाउन ट्रेंड में आता हो, ठीक है, जब मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा हो और आपको इस तरह का फॉर्मेशन दिख जाए, इस तरह का आपको फॉर्मेशन दिख जाए तो आपको समझ लेना है कि अब यहाँ से मार्केट जो है वो ऊपर जा सकता है, यानी कि मार्केट बुलिश हो सकता है, ठीक है। जब भी मार्केट डाउन ट्रेंड में हो, ऐसा फॉर्मेशन आपको दिख जाए तो यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड में चला जाता है, ठीक है। अब हम पता कैसे लगाएंगे कि ये bullish meeting line candlestick pattern बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें जो रेड कैंडल का ओपनिंग होता है ये ग्रीन कैंडल के क्लोजिंग से ऊपर होता है और इस ग्रीन कैंडल का जो नीचे वाला बॉडी है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे होता है। तो जब भी इस तरह का फॉर्मेशन आपको डाउन ट्रेंड के दौरान दिखे, ठीक है, अप ट्रेंड के दौरान नहीं, जब भी इस तरह का फॉर्मेशन आपको डाउन ट्रेंड के दौरान दिखे तो आपको तुरंत समझ जाना है कि मार्केट में कौन सा कैंडल बन चुका है, bullish meeting line candlestick pattern बन चुका है और अब यहाँ से मार्केट बुलिश रिवर्सल हो सकता है, ठीक है। तो ये कौन सा कैंडल था, बुलिश रिवर्सल कैंडल था और इस कैंडल स्टिक को क्या बोलते हैं, bullish meeting line candlestick pattern बोलते हैं, ठीक है। दोस्तों अब जो दसवां कैंडल स्टिक पैटर्न है इसका नाम है bearish meeting line candlestick pattern. तो दोस्तों हम लोग कैसे पता लगाएंगे कि ये bearish meeting line candlestick pattern बना है, तो इसमें जो इस ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग होता है, ठीक है, इस ग्रीन कैंडल का जो क्लोजिंग होता है इस रेड कैंडल के क्लोजिंग से ऊपर होता है, ठीक है, इस रेड कैंडल के क्लोजिंग से ऊपर होता है। तो जब भी ऐसा फॉर्मेशन आपको बन, बनता दिखाई दे तो आपको तुरंत समझ लेना है कि ये bearish meeting line candlestick pattern बना हुआ है और ये किस ट्रेंड के दौरान में बनता है ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब भी मार्केट में बुलिश हो, ठीक है, मार्केट में जब भी बुलिश हो और आपको इस तरह का फॉर्मेशन दिखाई पड़े तो आपको तुरंत समझ जाना है कि मार्केट में अब यहाँ से डाउन ट्रेंड आने वाला है। और, और ये किस तरह के रिवर्सल को इंडिकेट कर रहा है, तो ये बेरिश रिवर्सल को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो जब भी इस तरह का Candlestick Pattern बने, ठीक है, जब भी ऐसा Candlestick Pattern बने तो आपको समझ लेना है कि मार्केट में अब डाउन ट्रेंड आने वाला है।
तो I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Double Candlestick Pattern कैसे काम करता है। अगर Candlestick Pattern से जुड़ी आपकी कोई सवाल है, क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप बिना यार झिझके नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ।